कक्षा नौवीं के सभी विद्यार्थी ध्यान देकर सुने। आज के इस वीडियो के अंतर्गत देखिए, आज हम कक्षा नौवीं का विषय गणित का सेट पेपर ए देखेंगे, जो कि आपको अच्छे अंक प्राप्त करवाने में आपको काफ़ी हद तक आपको अच्छी मदद करेगा। ठीक है, चलिए तो वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। सही विकल्प चुनकर लिखिए। सोलह भागित दो बराबर दो इंटू क्वेश्चन मार्क का चिन्ह है। ठीक है, खाली बॉक्स में संख्या होगी तो खाली बॉक्स में संख्या कौन सी आएगी? चार। ठीक है, दूसरा प्रश्न है, दी गई आकृति में छायांकित भाग निम्न के रूप में होगा। किस रूप में होगा? दो बटा पाँच के रूप में। तीसरा प्रश्न है, किन्हीं दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल क्या बनेगा? सदैव एक परिमेय संख्या होती है। चौथा प्रश्न है, जीरो पॉइंट पच्चीस और जीरो पॉइंट चार का गुणनफल होगा। देखिए आप गुणा करेंगे तो इसका आंसर निकल कर आएगा जीरो पॉइंट एक। ठीक है, पांचवा प्रश्न है, यदि एक दर्जन पेन का मूल्य साठ रुपये है तो एक पेन का मूल्य होगा कितना? पाँच रुपये। ठीक, छठा प्रश्न है, बत्तीस की घात एक बटा पाँच का मान है, कितना मान है? दो। ठीक है, ये यहाँ पे कराइए, दो कितनी बार है? पाँच बार। पाँच बार लिखेंगे तो बत्तीस आएगा और ये आपकी एक बटा पाँच, पाँच से पाँच कैंसिल, बचा क्या केवल दो। ठीक है, तो इसका आंसर दो रहेगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद में दूसरा प्रश्न, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला है चार बटा तीन में दो बटा तीन को घटाने पर डेडेस प्राप्त होगा दो बटा तीन। दूसरा है एक घन में डेडेस शीर्ष होते हैं कितने? आठ। तीसरा है अड़तालीस भागित पाँच में शेषफल का मान डेडेस होगा कितना? तीन। बहुपद पी एक्स इक्वल चार एक्स माइनस तीन का शून्य कितना बनेगा? चार बटा तीन है। ठीक है, इसके बाद में माइनस पाँच माइनस, इसके बाद ब्रैकेट में माइनस आठ माइनस तीन इक्वल डेस होगा कितना? जीरो आएगा इसका आंसर। ठीक है, और क्वेश्चन नंबर छठा आप कंप्लीट कर लेना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। ये क्वेश्चन नंबर तीन है हमारी सही जोड़ी मिलाई। तो सही जोड़ी पे मैंने यहाँ पे नंबर डाल दिए हैं ताकि आप सभी का ज़्यादा समय बर्बाद ना हो। तो स्क्रीनशॉट ले और कंप्लीट करें। इसके बाद में एक वाक्य या एक शब्द में उत्तर लिखिए। ठीक है, इसका पहला प्रश्न, बिंदु चार और एक की एक्स अक्ष से दूरी क्या होगी? एक होगी। दूसरा है एक व दो के बीच एक परिमेय संख्या, सॉरी परिमेय लिखिए तो सात बटा आठ है। इसके बाद में है तीसरा, अंडर रूट तीन को अंडर रूट टू की घात दो और अंडर रूट में क्या है तीन है, से गुणा करने करके मान लिखिए तो कितना आएगा इसका मान? तीन आएगा, ठीक है, क्योंकि अंडर रूट से अंडर रूट कैंसिल। लट्टू का आकार किस ठोस आकृति के समान होता है? गोल। और पांचवा प्रश्न है, एक वाहन चालक को 180 किलोमीटर दूरी तय करना है, वहाँ पंचानवे किलोमीटर चल चुका है तो उसे अभी और कितने किलोमीटर चलना है? तो पिचासी किलोमीटर और चलना है, 85 किलोमीटर और आगे चलना है। चलिए छठा प्रश्न है, बिंदु माइनस एक चार किस चतुर्थांश में स्थित होगा? तो दूसरा, ठीक है, दूसरे चतुर्थांश में ये स्थित है। तो स्क्रीनशॉट ले और कंप्लीट करें, भरोसा रखिए हंड्रेड परसेंट आपके इन्हीं पेपर में से प्रश्न आएंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नलिखित के लिए सत्य असत्य लिखिए। पहला है, एक घन में कुल छह फलक होते हैं, असत्य। दूसरा है, मूल बिंदु में भुज एवं कोटि दोनों ही शून्य नहीं होते हैं, सत्य। तीसरा, पुस्तक एक घनाकार ठोस आकृति होती है, यह असत्य है। चौथा है, शंकु एक बेलनाकार आकृति होती है, असत्य। पांचवा है, बिंदु जीरो और माइनस पाँच वाई अक्ष पर स्थित होगा, सत्य। छठा है, रैखिक बहुपद की घात दो होती है, असत्य। रैखिक बहुपद की घात एक होती है, ठीक है, घात दो किसकी होती है? द्विघात बहुपद की। तो स्क्रीनशॉट लो और आप अच्छे से इन प्रश्नों को कंप्लीट करें। इसके बाद में हमारा क्वेश्चन नंबर छठा, संख्याओं माइनस सात, छः और माइनस नौ और आठ का योग क्या होगा? ठीक है, किसी संख्या में बासठ जोड़ने पर सौ प्राप्त होता है, वह संख्या क्या होगी? चलिए अगला है, पैंतालीस सौ छब्बीस में संख्या पाँच के स्थानीय व अंकित मानों का अंतर क्या है? उनतीस भागित छः में भागफल तथा शेषफल का मान लिखिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दस है, y equal जी दो के लिए व्यंजन तीन वाई माइनस दो का मान ज्ञात कीजिए। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर ग्यारह, तीन सौ पचास को चार अनुपात तीन के अनुपात में बांटे, और ये आपका क्वेश्चन नंबर बारह, ठीक है।
चलिए अगला प्रश्न है तीन बटा पाँच को भिन्न के रूप में लिखिए, क्वेश्चन नंबर तेरह। इसके बाद में ये क्वेश्चन नंबर आपका पंद्रह। सोलहवां प्रश्न है संख्याओं तीन माइनस छः माइनस दो पाँच को संख्या रेखा पर अंकित कीजिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अठारह, इसके बाद क्वेश्चन नंबर उन्नीस, चार सौ छियालीस इंटू चौहत्तर का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बीस, इसके बाद में क्वेश्चन नंबर इक्कीस और ये है क्वेश्चन नंबर बाईस। यदि ब्रैकेट में एक्स माइनस एक और चार एक्स की पावर थ्री प्लस तीन एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस के का एक गुणनफल है तो के का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। और यह है क्वेश्चन नंबर तेईस, चा पाँच बटा under root five minus under root three को सरल कीजिए, ठीक है। तो आपके टोटल प्रश्न हो चुके हैं।